नमस्कार मेरा नाम है दरपन और आप देख रहे हैं दी ललन टॉप साथ में हैं इंडिया टुड़े हिंडी के एडिटर अंशुमन पिवारी जी आज है रवी बार और हम दोनों आपके लिए लेकर आए हैं जुलाई महिने का अंतिम अर्थाथ नमस्कार अंशुमन सर कैसे हैं आप धन्यवाद दरपन जुलाई महिने के संतिम अर्थाथ में और एक बेहद विशेश विशय पर केंद्रित अर्थाथ में जो खबरों की भीड में दरपन हमसे कहीं बीच में छूट गया और हम दो खबरों के तो बड़ी खबरों के तार जो सेग्मेंट में जाएंगे उससे पहले हम अर्थाथ शुरू करते हैं पिसले एपिसोड के बारे में पुड़ा बात करके पिसले एपिसोड में हमने बताया था कि बाजार और सरकार दोनों ही हमारी मिस्ताओं के पीछे पढ़े हैं लेकिन लोग अगर अड़ गए तो डिज जिस चीज़ की आशंका आपने पिसले एपिसोड में जताई थी वैसा ही कुछ इस हफ़ते के कारोबारी दिनों में चाइना में देखने को मिरा जिसके बारे में हमने बुड़वार के खर्चा पानी में भी चर्चा की थी हाँ दरपन केवल चीन में ही नहीं योरोप में और अमेरिका में भी टेक कंपिनीज पर टेक कंपिनीज की मोनोपोलीज पर और टेक कंपिनीज से जुड़े हुए डेटा प्रिवेसी के यानि हमारी निजिता के जुड़े हुए मुद्दों पर पूरी दुनिया में एक किस की मुहिम शुरू हो गई है हमने पिछले अर्थात से आपको ये चितावनी दी थी ये बताया था ये संकेत दिया था कि ऐसा कुछ होने वाला है भारत के नियम भी अब तयार हो रहे हैं आप विस्तार से जानने के लिए प्ले लिस्ट पर जाकर अर्थात का पिछला से जोड़े सवाल और पिसले एपिसोड के कमेंट में आई को सवाल हम लास्ट मिलेंगे अभी चलता है दूसरे सेग्मेंट के ओर जिसमें हम अंशुमन जी से जानेंगे इस हफते के इंडिया तुड़े की कवर स्टोरी और बाकी क्या क्या चीज पढ़ने देखने को मिल सक चुके हैं उस पर केंद्री तिभुत खास और एक्स्क्लिूसिव रिपोर्ट है विस्तार में जो बता रही है कि पिछले एक साल में भारत और चीन के बीच रणनेतिक तोर पर आकिर हुआ क्या है अलग-अलग मोर्चों पर तिबबत से लेकर डोकलाम तक दोनों देश कैसी तैयारियों में हैं चीन का डिजाइन क्या है और सीमा के आसपास चल क्या रहा है इस पर केंद्री तिसमार की कवर स्टोरी है जिसमें हम चीन और भारत और चीन के सीमा विबाद और दोनों के बीच में हिंसक मुटभेड की बढ़ती संभा बनाएं या खत्रे खत्रे को शेक है अन्शमान जी अब सीधे चलते हैं मेन सेग्मेंट पर पाखंड के आरपार यह आपके इस हफते के अरथात का शीशख है क्या यह पाखंड और इसके आरपार क्या है या क्या हो सकता है दर्पन इस लेख का या इस चर्चा का या इस विशे का सूत्र हमें दो हफते के भीतर भारत में घटित हुए और उन तीन हफते के घटना क्रमों ने हमें हमें इस पाखंड को समझने कि और इसके आरपार देखने का मौका दिया अब 2016 में रिजर्ब बैंक ने केंदर अपने सारे बैंकों से कोपरेटिव और प्राइवेट और कॉमर्शियल बैंकों से यह कहा था कि जिन लोगों को कि ऐसे लोग जो पॉलिटिकली एक्सपोज्ड हैं इनको पिप कहा जाता है ऐसे लोग जो राजनीति कुरूप से एक्सप तरकता बरती जाए और उसके एक नियम तैकिया थे बैंकों को यह नहीं पता था कि जिन लोगों से कारोबार करने में बैंकों को बीसियों शर्तें लगाई गई थी उन्हीं लोगों को कॉपरेटिव बैंकों में डारेक्टर बनाया जाता रहा था यह वे लोग जिन हैं बै राजिनीति में और खासतर से आर्थिक नीतियों में पैठा है, वो अब बहुदली है या वो सर्वदली है, उसमें दलों की कोई सीमा नहीं है। रिजर्ब बैंक ने जून के आखिर में एक कादेश जारी किया, जिसमें उसने कहा कि सहकारी बैंकों में निदेशक, प्रबन न देशक के पदों पर सांसदों विधायकों और चुने हुए प्रतनिधियों की नियुकती नहीं होगी यह एक महत्वपूर्ण सुधार था जिसकी जरूरत काफी लंबे समय से जाहिर की जा रही थी और एक कहा जा रहा था कि कॉपरेटिव बैंकों को राजनीती की जकड से नि की फाइल चल रही थी यानि जब घोटालों के बहुत लंबे इतिहास के बाद सहकारी बैंकों में पॉलिटिकल इंटर्वेंशन खतम करने की राजनीतिक हस्तक्षप खतम करने की कॉपलिटिव बैंकों में लोगों की जमा और बचत को मनमाने राजनीतिक स्वार्थ के बंद करने के लिए रिजर्व बैंक ने जब ये प्रयाश शुरू किया कि इस विवस्था में पारदरशिता लाई जाए तब केंदर सरकार ने कॉपरेटिव सेक्टर में पॉलिटिकल में इंटर्वेंशन की पूरी की पूरी विवस्था को संस्थागत बना दिया इंस्ट यहां है पाखंड की का जो मुद्दा है और बहस यहां है वो इस बात पर है कि यहां तो बहुत मुश्किल से तमाम लानत मलामत के बावजूद तमाम मुश्किलों के बावजूद कितने कॉपरेटिव बैंकों के डूबने के बाद पहली बार ये बात भारत के नियामकों को समझ में आई थी कि भारत की कौपरेटिव बैंकिंग को राजिनीती से दूर रखना जरूरी है महां से राजिनीती को अलग रखा जाना चाहिए और रिजर्ब बैंक ने पहली बार इस तरीके के नियम नोटिफाई किये थे लेकिन यहां तो सरकार ने एक नए तरीकी की वहस्ता शुरू कर दी और लोग इस बात को भूल गए कि हमें कौपरेटिव बैंकों की सफाई करनी थी बलकि चर्चा ही होने लेगी कि ये तो देश की पॉलिटिक्स का गेम चेंजर डिजाइन है और इस तरीके से तो भारत की राजनीति पार्टी देश के राज्जियों में और कौपरेटिव की पूरी राजनीति पर कैसे आगे बढ़ने की कोशिस कर रही किसी ने पलट कर ये पूछने की कोशिस नहीं की कि अगर ये ऐसा ही होना था तो फिर रिजर्ब बैंक को फैसला लेने की क्या जरूरत थी ऐसा ही होना था तो पिछले दो साल से केंदर सरकार के मंतरी अलग-अलग फोरुम पर क्यों ये कह रहे थे कि कोपरेटिव बैंक्स का और कोपरेटिव सेक्टर के काम काज में पारदर रिष्टा लाई जानी चाहिए उसमें राजनी तिका दखल अलग किया जाना चाहिए उसमें इंडिपेंडेंट रेगूलेटर्स बनाए जाने चाहिए और ये सारी बहसे पीछे रखी रहे गई और तालीस बात पर बजने लेगी कि ये कैसा जबरदस्त गेम चेंजर आइडिया है जिसमें कि आप केंदर सरकार कोपरेटिव का मंत्राले बनाने जा रही है जो मंत्राले जो मुलतार राज्यों का अविश है आप कुछ पूछना चाहरें तो फिर माँगे चाहते है अंश्वन जी आपने पाखंड या विडियो दोभास या हिपोग्रेस के बारे में जो तर्थे बताया है उससे पूरी बात किलियर हो जाती है लेकिन आपने लेग के शीष्टे के सिर्फ पाखंड की बात नहींगी बल्के उसके आर पार की भी बात की है तो इस पाखंड के आर पार क्या है और हमें वो दिखता क्यो नहीं किया हरीवां श्राइबच्चन की तरह हम भी सरु कलपना करते रह जाएंगी कि उस पार ना जाने क्या होगा ने उस पार क्या है वो दिखता है हम आपको वापस उस विशब पर ले क्या आते हैं 2016 में रिजर्ब बैंक ने कादेश जारी किया उस आदेश में वो आदेश FATF की जो Entry Money Lundering Guidelines थी उसके आधार पर जारी हुआ था दुनिया के सारे देशों में हुआ था भारत में भारत में बहुत से लोगों को नहीं मालूम है उसमें नए नए प्रावधान और नए नए विवस्थाँ जुड़ती जाती हैं उनके हिसाब से ये इस विवस्था के तहट बैंकों को इन लोगों के साथ काम करना इनको लोन देना इनसे किसी तरीका का कारोबार करना इनसे किसी भी तरीके के बिजनेस एक्टिविटीज करने में सामाने लोगों से जासा तर्टा अबरत नी पड़ेगी आप अगर काड़श पर उस डाक्यूमेंट को पढ़े हैं या जो पॉलिटिकल एक्सपोस परसन का कि जो गाइडलाइन्स जारी की गई बैंकों के लिए उस हिसाब से हमें और आपको जो नान पॉलिटिकल एक्सपोस परसन हैं उन्हें बैंक आसानी से डील कर सकते हैं पर इनमें तो इनकी तो मनी लांडरिंग चेकिंग होगी इनके बारे में इनका सारा रेफ चेक होगा इनकों इनसे कारोबारी संबन्द रखने के लिए बैंकों को भुतसक्त नियम लागू करने होते हैं इनमें कौन कौन हैं ये भी समझना जरूरी है कि पॉलिटिकल एक्सपोस परसन की सूची में कौन से आते हैं ये पूरी की पूरी गाइडलाइनस एफटी एफ और मनी लांडरिंग रोकने की जो अंतराश्ट्री सहमती है भारत जिसका हिस्सा है जिस एफटी एफ और एमल की जो ग्लोबल कंसिंसस है जिसमें इस पश्ट्रूप से माना गया है कि वित्ती सिस्टम में पारदर्शिता को सबसे बला खत्रा राजनेताओं से वित्ती सिस्टम में पारदर्शिता को सबसे बला खत्रा उन लोगों से है जो किसी उच्च पद पर बैठे हुए राजनीति कुरूप से या प्रशासनी कुरूप से वो सिस्टम का दुरूपयों करने और इसके भरष्टाचार करने की अकूद ताकत से अकूद संभावनाओं से लाह से इसलिए इसे तीन कैटिगरी में पॉलिटिकल एक्सपोस परसन क रखे गए यानि बैंकों के सामने अगर कोई किसी राजनीतिक दल का मुख्या चुने हुए थी सांसद ऐसे लोग अगर आते हैं तो बैंकों को उनसे डील करने के लिए एंटी मनी लांडरिंग एक्ट के प्राविधानों के तहत उनका केवाईज ही करना होगा तब बैंक उ के वरिष्ट अधिकारी, विधायक और अन्य चुने हुए प्रतनी थी वराजनीतिक दलों के पदा अधिकारी शामिल हैं इन दो केटेगरीज में बटी हुए इस विवस्था में बैंकों को यह तै करना था कि अगर इन लोगों में से सरकार सेना नियाले, केंद्री बैंक, स साथ, अगर ये लोग बैंकों के पास किसी कारोबार के लिए, किसी कामकाच के लिए आते हैं, तो इन पर वो नियम लागू नहीं होंगे, जो नियम सामाने लोगों पर लागू होते हैं, ये ज़्याधा सा तरकता के साथ, क्योंकि इनके साथ ज़्याधा जोखिम है, तो उ से कारोबारी सम्मंद बनायी है ऐसे ही लोग सरकारी कमपीनियों में independent director हो जाते हैं एक तरिफ जिने आप रैंकों के सामान कारोबार के लाइक भी नहीं मांते हैं Marine Lonking Act के तहट ऐसे ही लोगों को सरकार अपनी कमपीनियों में independent director बना देती है एक RTI से मिले हुई ख़बर जो पिछले एक दिड़ महीने पहले चर्चा में थी कि 98 सरकारी कंपिनियों में से में 172 जो इंडिपेंडेंट डारेक्टर हैं उसमें 86 सतारूल पॉलिटिकल पॉलिटी से जुड़े हुए 172 इंडिपेंडेंट डारेक्टर 98 कंपिनियों में और यहां यह प्रसाद केवल सरकारी के अलनेताओं को ही नहीं मिला है 46 सरकारी अफसरों को भी मिला है अब आप पाखंड यह नहीं तो क्या है तो आपको बहुत सारी जानकारी सारुजिनिक करनी पड़ेगी जो आपके कारोबारी हितों से और company के कारोबारी हितों को बीच के बीच में conflict ना पैदा करती हो और अगर आपकी company कोई ऐसा फैसला ले रही है जिसमें आपका निजी स्वार्थ शामिल है तो उस फैसले से आपको अलग होना पड़ेगा उस फैसले की प्रक्रिया में आप शामिल नहीं होंगे यह company कानूनी इस पष्ट करता है अगर वे किसी ऐसे फैसले में शामिल पाया जाते हैं जिसमें उनका निजी हित शामिल है यह company के लिए नियम है या उनका कारोबारी फायदा होता है धरपन तो उन्हें सजा मिल सकती है करने के लिए committee बनानी थी तो उस committee में बीड़ी कारोबारी ही सांसत के रूप में सदसे थे थे 2015 में यानि जो जिस committee को धुमरपान रोकने के नियम बनाने हैं जिस committee को यह बताना है कि बीड़ी और सिगरेट और तंबाकू धुमरपान की चीजों के उपर चेतावनी किस भारती राजीनीती में तब हमें दिखता है कि भारती राजीनीती में राजनेता का एक हाथ पारदर्शिता की की बात करता है और दूसरा हाथ पीछे से सारे सेहां काम करता रहता है अंशुमन जी जिस conflict of interest की आप बात कर रहे हैं वो कोई नया concept या वरतमान सरकार specific तो होगा नहीं मेरा चालर्शिता का concept नया नहीं है लेकिन यह चुनोती है और यह समस्या लगाता और भठती जा रहे ही conflict of interest ही तो था RBI ने तभी तो यह माना अधर्पन की नहीं cooperative bank को में राजनेता director नहीं होंगे क्योंकि उससे साफ दिखा कि conflict of interest है और उसमें तो यहां तक है कि अगर किसी company का CEO है तो वह भी cooperative bank में डारेक्टर नहीं होगा तो यह चीज जो स्थापित थी जिसे सरकार ने और RBI इन्हें स्विकार किया और उस conflict of interest को रोकने का फैसला लिया उसे दूर करने के बजाए हम उसे नए सिरी से बढ़ते हुए देख रहे हैं और कैसे देख रहे हैं यह पूरा तंत्र भूत पेशीदा है हमेरे लिए समझना हो मुश्किल एक सामान विक्ति के लिए तो बुरी बुरी तरह से जटिल समझ तंत्र को समझना जरूरी भूती मुश्किल हो जाता है कि यह जो conflict of interest है या रसूख के सहारे या अपनी शमता के सहारे अपनी राजनितिक ताकत के सहारे कारोबार करने का यह जो पूरा तंत्र है है जिसके आधार पर पूरी की पूरी भारत की रा आश्टर सेवा जैसी बात नहीं है इसे समझना इसे जरूरी है 2010 में मुझे याद है कि जैपाल रेड़ी का बयान काफी चर्चा में रहा था था उस बयान में जैपाल रेड़ी ने संसद में बात कही थी जिसका जिक्र ADR ने अपनी रिपोर्ट में भी किया है कि लोकसभा म ने कही थी 2010 में और तब हुट संसनी मची थी उस बयान के उपर उपर संसद में conflict of interest संसद की समितियों में conflict of interest पर चर्चा होती रही है अब आप ध्यान से देखिए अगर इस समय लोकसभा का structure तो आपको समझ में आएगा कि पारदरश्यता की चुनोती कितनी बड़ी है कैसे आप जान सकते हैं कि जो आप जिस मंत्रिया नेता को या संसत को आपने भेजा है वो अपने कारोबारी हितों को protect नहीं करेगा आपनी शमिता से समझने की कोशिश करें चोटा सा ऩा data point अगर आप लोकसभा कि सदस्यों के साथ समझने की कोशिश करें तो लोकसभा में आने व बतारता है कि पांसो सो टिटालिस में से करीब 252 सदस से 352 सदस से ऐसे हैं जो किसी किसी कारोबार से जुड़े हुए कोई कोई कारोबार रेकर है वह पार है एंडस्ट से उन्च में سट्रेड रेकर में के वो एगरिकर्चर वहूष है सदस्य बन कर आते हैं, हमारे पास इसका की कोई जानकारी है और डेटा नहीं, लेकिन ADR ने अपनी किस्टेडी में पाया कि कारोबारी प्रिष्ट भूमी से आए, नेताओं के होने के कारण conflict of interest की समस्या सबसे ज़्यादा आती है, उल्जेनिस में एक और है, कि केवल यही नहीं है दरपन की वो जब तक पद पर हैं सांसर्द मंतरी विधायक हैं तब तक वो अपने फैसलों को इंफ्लूएंस कर सकते हैं, बलकि उसके बाद भी कर सकते हैं, क्योंकि वो बहुत सारी ऐसी सूचनाओं से से वाकिफ होते हैं, बहुत सारी ऐसी सूचनाओं की जानकारी रखते हैं, जो आने वाले समय उनके के पद से हटने के बाद भी, कंफ्लिक्ट आफ इंट्रिस्ट या उनके कारोबारी हितों को साधने में मदद करेंगी, जबकि वो जिस मकसद से संसद या संविधान या चुनाओं उन्हें भेजता है, वहाँ उन्हें कारोबारी हितों को पीछे रखना है, तब वो एक पारदर्शिती राजनेता के तोर पर सामने हो पाएंगे, ये चुनोती पूरी दुनिया में है मैं फिर कह रहा हूँ ये भारत की नहीं, ये पूरी दुनिया की चुनोती है, और हम जहां पर सरकारे हैं और राजनेता पारदर्शिता और ट्रांसपेरेंसी और पिछली सरकारों के भष्टा चारों पर इतने सारी बातें करते हैं, हमने पिछले साथ साल में इसे रोकने के लिए किया क्या है, हमने पिछले साथ साल में इस conflict of interest को खतम करने के लिए इसे बहुत सूक्ष में है, बहुत ही सूक्ष में इन्हें रोकने के लिए क्या किया है, हमने तो ये देखा कि cooperative bank को के बारे में RBI कुछ सोचता है और राजिनितिक party कुछ और सोचती है लेकिन दुनिया के देशों ने भूत कुछ किया जैसे आपने बताया conflict और interest को आपने काल और परिस्तिति के माध्यम से समझाया और आपने का कि दुनिया भर के देशों में इसका निवारन कहां और कैसे दुना जा रहा है कैसे दुना गया है रांशमन जी हमारे पास कई सारे देशों के उधारन उपलद है विस्तार से उधारना सर्च करने पर internet पर भी मिल सकते हैं दुनिया के देशों ने एक बहुत बड़ा काम किया जिन देशों ने अपने हाँ राजनेताओं के राजनीतिक स्वार्स और भृष्टाचार पर नेंतरन करने की कोशिस की कि जिसमें ब्रिटेन, कैनेडा, अमेरिका जैसे देश है उन्होंने ये करने ये सबसे पहला काम है कि अपने नेताओं के लिए डिस्कलोजर्स के नाम बहुत बड़े कर दिये यानि उन्हें हर छोटी छोटी जानकारी हर छोटी छोटी जानकारी नेता होने के बाद सांसद होने के बाद, मंत्री होने के बाद हर छोटी छोटी जानकारी उन्हें देश के सामने सारजिनिक करनी होगी यहां तक कि उन्होंने किस company के share खरीद रखे हैं, यहां तक कि उनके परिवार के लोग किस company में काम करते हैं, यहां तक कि उनके आएके विभिनस रोत क्या हैं, और यह disclosure के नार्म सिर्फ उनके पद पर रहने तक नहीं, बलकि उसके बाद तक लागू होते हैं, आपको याद हो और महत्वपूर्ण शर्त यह है कि जो पद पर बैठा हुआ है, जो निर्णे लेने की स्थिती में है, जिसके पास एक discretionary power है, जिसके पास एक वेवेका धीन अधिकार है, उसके बारे में पूरी की पूरी जानकारी हमारे एक click पर होनी चाहिए, हमें पता होना चाहिए, हमा बाद इतनी तेजी से कैसे बढ़ जाती है, आकि वो ऐसा क्या करने लगता है कि वो पाँच साल के कारेकाल में अपनी एसेट का लेवल यहां तक ले जाता है, हो सकता है वो genuine transparent business कर रहा हो, लेकिन वो transparent business है क्या, क्या उसका रिश्टा उसके नेता होने से, सांसद होने से, वि बादों पर बैठे हुए लोगों को अपनी हर तरह की सूचना है सारजनी करने के लिए बात दिकिया है, और वो सूचना है public domain में, आप तो अपने मंतरी के बारे में नहीं जानते हैं, हम तो अपने सांसद मंतरी के बारे में कुछ भी नहीं जानते हैं, उसका क्यवाल एक declaration जो चुनाओ के समय फाइल करता है या वो एक declaration जो संसद में एक नियम के तहर देता है, उसका investment क्या है, कि शेर में उसने पैसा लगा रखा है, उसकी पूरी family का business क्या है, यह सारी चीज़े हैं मैं नहीं पता है, दूसरी चीज़ जो सबसे महत्तवूर्ण सुधार, दुनिय के लिए किया है, कि अगर कोई ऐसा प्रस्ता हो, उनकी समिती में या उनके सदन में, वो जिसमी सदन के सदस हैं, चाहे वो नगरपालिका के सदस्य हैं, या वो विधान सभाय के सदस्य हैं, विधान परशेत के सदस्य हैं, लोग सभाय के सदस्य हैं, या उनका परिवार किस करना होगा कि नहीं यह काम तो मेरे कारोबार से जुड़ा हुआ है लिए इस फैसले में मैं शामिल नहीं हो सकता है लेकिन यह तो बिडी हमने बिडी कैपिलिज्म देखा 2015 में कि जो बिडी और और तंबाखों के लिए नियम बनाने वाली थी उस समिती में ही वो लोग बैठे ले थे तो दूसरा यह कि अगर महां लीजे कोई रिएल सटेट डेवलपर है अरंके लिए और और कोई पल संसद में डिसकस हो रहा है तो उसे घोषित करना पढ़ेगा कि नहीं मैं स्प्टै नe को striking नहीं लोगा क्योंकि यहां conflict of interest आता है यह मेरे कारोबार से जुड़ा हुआ है और यह चीज नीचे तक जानी चाहिए चाहिए वह सभासद हो अगर वह सभासद ठेके का काम कर रहा है उसका मूल काम construction करना है तो construction से जुड़े हुए मामलों के approval में कैसे इसा ले सकता है इस पार दरशिता को सुनिश्चित करने की कोशिस अफरीका में आस्ट्रेलिया में और कैनेडा में की गई है तीसरी जो महत्तों पूर्ण बदला हुआ है तीन बड़े बदला हुए पहला यह कि disclosure norms शेरम लेविल तक यदि आपके आप किसी ऐसे सदन का सदस्य हैं जहां आपको वोट देना है तो आप उन चीजों में वोट नहीं दे सकते जहां से आपके कारोबार ही जुड़े हुए और तीसरी सबसे महत्तों पूर्ण चीजे जिसका भारत में अंतहीन दुरुपयोग है कि यदि कोरिया ताइव पूस्टिंग के बाद अगली पॉस्टिंग तयार रखी होती होती है वहाँ यह नियम है कि नहीं अगर आप एक बार राजनीतिक पद पर रह चुके हैं सरकारी पर रह चुके हैं तो फिर आप दुबारा नौकरी में जाने के लिए बहुत सारी नियमों और शर्तों का पाल प्रिपने के दावों का कोई मतलब नहीं है एडियार की रिपोर्ट दूसरी तरह भारत की स्थितिए क्या है एडियार की रिपोर्ट है 2015 की जो मैं बताती है कि लोगसभा की जो आचरण समिति है इथिक्स कमेटी है उसमें 2008 में दरपन एक पूरी रिपोर्ट दी थी वो रि फिल्ट आफ इंटरिस्ट घोशित करने थे बताना था और वो सदन्मक को और देश को जानकारी मिलनी चाहिए थी कि यह सांसट जो है इसका बैक्राउंड क्या है यह एग्रिकल्टरिस्ट और फार्मर में क्या फर्क है इसका क्या बिजनेस है यह सारी चीजें बताने के लि यह बहुदली है यह सर्वदली है इस पाखंड में एक राजिनितिक दल शामिल नहीं है बहुदली है और यह हमारा दुरभाग्य है देश के लोगों का दुरभाग्य है कि हम इन पार दरशिताओं पर ना बात करते हैं ना चर्चा करते हैं और ना प्रशन पूछते हैं और तो यह जो दीमक वाला काठ महल है ना, यह पूरी विवस्ट सिस्टम का जहां पर conflict of interest धसे हुए हैं, जहां राजनितिक दलों का सदस बनकर राजनितिक कारोबारी लाव उठाने की विवस्था, इस्थापित हो चुकी है, हमें वहां हमें बहुत सारी बहसों की बीच में फसा कर इस पाखंड के आरपार देखने से रोग दिया जाता है, हमें उन facts को ही समझने की समझ नहीं दी जाती, जिन facts के जरिये में इसको समझ सकते हैं, इसलिए बात यह नहीं है कि आप retired judge को ले आया और उसको संसद में बिठा दिया, या एक retired सरकारी अधिकारी को मंत्री बना यहां तक यह है कि अब राज़िति के हमाम में यह स्थिति इतनी सपष्ट हो चुकी, इतना खुल चुका है कि राजिनितिक कारता में एडे जेस्ट करना, Applicant कोट agents करना मुखी मंत्रियों को और अधिकारियों का दाइत थो बन गया है, यह दाइत थो यह सा बन गया है कि हम जब कि पूरा का पूरा पारलिमेंटरी डिमोक्रिसी और ट्रांस्पेरिंसी का मॉडल इसके बिरूत भाए ख़़ा हुआ है। वो तो यह कह रहा है कि नहीं का बनाई है नहीं जो आगा है धोके से उनको भी खोल कर सामने रख दीजिए। लाने की तो बाती दूर है जो मौझूद है जो चुनकर आ रहे हैं उनसे भी पूछे कि वो ऐसा तो नहीं है कि सांसद होने के साथ साथ अपने चार परिवार के लोगों को सरकार के ठेके दिलवा रहे हूं यह कैसे पता चलेगा। मौडल है. इस पर हमने चर्चा की थी. लेकिन फार दरश्टाग के दरश्टे से यह बिलकूल ही उल्टा है. दुनिया किस डारेक्षन में जा रही है कि वो चुने हुए एक anecdotal मतलब वो याद आ रही है कहानी की या छोटा सा किस्ता सा याद आ रहा है जिस तरीके से विदेश या जो जिस तरीके से developed countries जो है conflict of interest को डील कर रही है 90s में एक movie आई थी गदर एक frame का था यह अर्थशास्ते जुड़ा हुआ अनक्डोट नहीं है बढ़ फिर भी तो यह गदर एक frame का था जो की वो जी ने direct produce की थी तो जब जी सीने award हुआ था उन्होंने कहा था कि हम इस movie को उमीद थी कि 14-15 अवाड उस साल लगान और गदर एक frame का था ही सबसे अच्छी रही थी तो जी ने कहा था कि हम गदर को गदर एक frame का था को award ही नहीं देंगे उन्होंने इसको हटा दिया था उस दिन से मैंने जाना था कि conflict of interest क्या होता है और कैसे इसको deal किया जाता है यह मतलब अर्थशास ते जुड़ा हुआ नहीं है लेकिन फिर भी अगर दरशक समझना जाए तो अंत में अगर मैं सवाल पूछू हमेशा की तर था conflict of interest बहुत ही सूक्ष में बहुत ज्यादा सूक्ष में और आप जतने complex market economy में चले जाते हैं जहां कालोबारी होना और राजनेता होना consultant होना और worker होना यह सारे जो विभाजक रेखा हैं जहां professional होना और political worker होना यह सारी विभाजक रेखा हैं धूमिल हो जाती है कि होती है ठेका भी दिलवा सकते हैं जब यह जो पारदर शिताएं हैं और यह जो विभाजक रेखा हैं जो कारोबार को राजनीती से दूर रखने की विभाजक रेखा हैं इस था पे विभाजक रेखा हैं धूमिल हो जाती हैं तो conflict of interest को समझना और ज़्यादा मुश्किल हो जाता है और ज़्यादा मुश्किल हो जाता है इसलिए जरूरत होती है कि आप नए सिरे से हर दो साल में तीन साल में अपने चुने हुए प्रितियों सरकारी और धिकारी के लिए पारदर शिता के नए सक्त से सक्त नियम बनाते चले जाएं यानि कि उन्हें पता रहे कि अगर वो ज प्रिष्ट भूमी तो पारदर्शिता के प्रिष्ट भूमी थी उसके पीछे तो बड़े घोटाले थे उसके पीछे तो टूजी घोटाला था उसके पीछे तो देवास इंट्रिक्स का स्कैम था उसके पीछे तो कोल स्कैम था उसके पीछे तो ये वादे थैं कि भारत में हमें आप में जो भिष्टाचार और आप राधिक प्रिष्ट भूमी वाले सांसाद हैं उनको सबको क्लीन किया जाएगा हमें बहुत पारदर्शी सवाल देखेंगे हम से ये थोड़ी बादा किया गया था कारोबार का इतना बड़ा संजाल खुली आँकों से दिखता है उसके लिए आपको को इन्वेस्टिगेटिव जर्रिट होने की जरूत नहीं आपको खुली आँकों से दिता है और इसके असंग के उदार आपके सामने पहले हुएं जब हमें हमें ये देखता है तो थोड़ी निराशा होती है निराशा होना इसलिए आवश्चक है क्योंकि वो निराशा ही शायद हमें इस बात के लिए प्रेरिट करेगी दरपड़ कि हम सब्सवाल पोच सकें कि आखर हम इस पूरे सिस्टम में पारदरशिता चाहते भी है कि नहीं चाहते है या हम इसे भाग इमान तुमने कौन सा इसा काम किया और अगर ऐसा नहीं होता है तो इससे दो बड़े नुकसान होते हैं पहला बड़ा नुकसान ही होता है कि बहुत बड़ा वर्ग बहुत बड़ा वर्ग पूरी पॉलिटिकल सिस्टम से इलूफ हो जाता है उसमें पार्टिसिपेट नहीं करता है वो वर्ग वो होता है इसके पस और कुछ करने के लिए है नहीं तो वो सिर्फ अपनी जीविका कमाता और चुपचाप सामान रूप से पनी जिन्दगी बिताता रहता है और एक दूसरा वर् बनाने की फेक्टरी भी लगाना चाहता है तो पहले समझ लो कि तुम्हारा नेटवर कनेक्शन क्या है तो एक गुरूप ऐसा होता है जो इस पूरे विवस्था से बिल्कुल अलूफ होके अपनी जिगह पर खड़ा रह जाता है और दूसरा वह होता है जो उस जमात में शा हो जायगा जो उसे नहीं उंचाई पर ले जाएगी क्या सरकार सोचेगी क्या संसत में लोग बात करेंगे क्या को यह बात करेगा क्या कोई अधालत क्या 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 संसत की थिक्स कमिट का समिशित instra case या क्या बड़े-बड़े आधर श्वादी और ऌर पार्दरा-शिता की बात करने वाले सरकार के नेता और मुक्यमंत्री और बाकी लोग ये बताएंगे, ये करेंगे कि नहीं हम बैठते हैं देश में, सारे मुक्यमंत्री बैठते हैं, सारे सांसत विधायक बैठते हैं, सारी अदालतें बैठते हैं, और हम सरकारी और राजनितिक प्रतनिधियों के सकते हैं जिसे हम देख सकते हैं कि नहीं भारत 마음에 पारदरशिता कि क्या हम कभी ये सोच सकते हैं क्या ऐसा हो सकता है हो सकता है यहीं हम ये ऊम्मीद hemis हमें कि जानी चाहिए लेकिन होगा के नहीं होगा ये कहना मुश्किल है पर सवाल जरूर होते रहने चाहिए और कम से कम कुछ न हो तो हमें और आपको और बाकी लोगों को इस पाखंड के आर पार देखने की समझ जरूर पैदा करनी चाहिए समझ जरूर विक्सित करनी चाहिए कि हम समझ तो सके कि हो क्या रहा है सवाल जरूर पूछे जाने चाहिए और यह समझ भी जरूर होनी चाहिए हमें हो आपको या हमारे दर्शकों को कि जो भी परदे के पीछे या इस पाखने के पीछे या किसी भी चीज के पीछे क्या चल रहा है अंश्मन जी अब चलते हैं पिसले एपिसोड जुड़े सवालों की तरफ NP Trust Law और ऐसे किसी भी सरकारी कानून से जुड़े हुए जुड़े हुए चीज से सवाल है कि don't you think this type of action against these giant companies जैसे Google और Facebook वगरा की बात की for their data is not good means I want to say by these data these companies are creating better products for us which is ultimately beneficial for us जिटेश लालवानी जी पूसरे हैं कि मतलब जो law की बात सरकार लानी की बात कर रही है या जो privacy वगरा की बात कर रही है क्या आप नहीं समझते कि यह law नहीं लाने जाए चाहिए क्योंकि अगर companies को data ही नहीं मिलेगा तो हमारे लिए better products कैसे बनाईए data economy के साथ यह दुविदा हमेशा है कि आपकी कितनी privacy company को दी जाएं और कितनी privacy जानना चाहेंगे ultimately privacy आपकी आर्थिक आपकी व्यापारिक आपकी निजी सूचना है आपकी निजी सूचना है इसकी एक dividing line इसका एक dividing system होना जरूरी है नहीं तो हम consistently बिकर हैं इस पूरी विवस्था में और हमें उसके बतले कुछ मिल नहीं रहा है जो product वो बना रही हैं वो सारे के सारे product data driven product product है और उन data driven product के पीछे हमारी पारदरशेता हो से समझाता हो रहा है ये बात तब लोगों को समझ में आई जब Facebook ने चुनाओ के लिए American लोगों का data बेच दिया उन्हें तब ये समझ में आई जब किसी Amazon ने या किसी WhatsApp ने आपका data किसी ऐसी जगे या डाक वेप पे छोड़ दिया हमारा निजी अधिकार है तो चाहे वो स्वरकार हो या वो company हो एक सीमात होनी चाहिए और इसलिए यूरोप में जो नए नियम बने है उससे यूरोप में company हो के लिए का क्या काम काज में काफी पार दरिश्ट आई हमसे पूछना तो चाहिए कि आपको उसी जनकारी चाहते ह हमारा सारा डेटा डेटा निकाल ले जाता हमको पता ही नहीं चलता है कि हमारे बारे में क्या है तो अगर एक डेटा प्रोटक्शन के सिस्टम होंगे तो दरपन कोई पता रहेगा मैं अपने food का food habit का data share करना चाहता हूँ तो मुझसे पूछा जाए न मैं share करना चाहता और उसके बदले उसे सब कुछ expose कर दिए इसलिए debate महतुपूर्ण है और इसलिए लोग आल रहे हैं इस बात पर दरपन की नहीं हमारे निजताओं की सुरक्शा की जानी चाहिए क्योंकि यह बहुत बहुत subtle और बहुत दिल्चेस किसम का का रहस्मे किसम का लोग है इस इससे डेटा लेना किसी भी राजनीतिक दल के रहे होता है और यही हमने facebook के मामले में देखा था तो मुझे लगता है कि companyya इस बात को realize कर रही है कि enough is enough बहुत समय हो गया इस कारोबार को करते हुए अब इसमें कुछ कुछ नियम कुछ कानून कुछ शर्त होनी चाहिए I mean can privately hold servers become part of national government assets so that we can pay tax for servers and government is held accountable for data in it also in return government can rent a server to tech companies मतलब जो servers को जैसे अभी spectrum की तरह अमेरिकार से लाने का क्या ऐसा संभव है और इससे फाइदा होगा यह बोलना चाहरे है यह बिल्कुल दूसरा ध्रूब है इससे पहले जो सवाल आया था घितेश लालवानी का वो यह संकेत देता था कि नहीं आप company को खोड़ा चोड़ा दीजिए वो जो मर्जिये करें आप सिर्फ उनके service लीजिए और इमत पूछिए कि आपके data को किस तरह और कहां बेच रही यह बिल्कुल दूसरा सवाल है कि आप सरकार के हाथ में अपना सारा data रख दीजिए सारे server सरकार को दे दीजिए Amazon का server भी सरकार का हो जाए Google का server भी सरकार का हो जाए तो सरकार है तो उसे रख खथरनाक है सरकार है तो चाहती है कि वो तो वैसे हिसे सारी चीजों पर निंतरन करती हैं वो और भी आपके वादे में जानकारी चाहती है आधार को लेकर तो यहीडिए थी कि आधार के data में privacy के level को लेकर डिबेट है तो problem किया है ना कि हम बहुत पहनने ओड़ने सर्च करने डिलीट करने आने जाने हर चीज की जानकारी चाहिए। सरकार एक surveillance state बनाने की कोशिश में रहती है हमेशा सरकार है पुराने दाओर से जब टेकलाजी नहीँ ती तब भी वो एक सर्विलांस इस्टेट बनाने की कोशिस करती है और मार्केट हमेशा एक डेटा ड्रिवेन या डेटा इंफार्मेशन बेस्ट एकॉनमी बनाने की कोशिस करता है यह दोनों चीज़ें आवश्यक हैं सुचनाए सरकार के पास रहें भी जरूरी है और अच्छे प्रोजेक्ट और सर्विसेज की प्लानिंग के लिए सुचनाएं कंपिनियों और कार्परेट के पास रहें भी जरूरी है पर हमें यह इधर या उधर के बीच में नहीं कहीं बीच में खड़े होना होगा वो बुद्धवाला जो मद्ध्यम मार गए है वहाँ पर हमें आकर खड़े होना पड़ेगा जहां हमारा अधिकार हो यह लोग तंत्र में में जिसे मतदान का अधिकार हमारा है नेता चुनने का अधिकार हमारा है बाजार में कार चुनने का अधिकार हमारा है मोबाइल आपरेटर चुनने का अधिकार हमारा है हम कपड़ा कौन सा खरीदें इस का अधिकार हमारा है तो ये अधिकार हमारा होना चाहिए कि हम अपना कितना डेटा किसको देना चाहते हैं हमें पता हमसे पूछा जाना चाहिए अबितम पता ही नहीं है। हमने तो दोनों तरफ छुके हैं बिलकुल इंटर चुके हैं हैं कोई आपके सिस्टम में एक एप्लिकेशन डाउलोड करते हैं अंड़राइड में, आपका सारा डेटा निकल के चला जाता है। ये जो दो बड़े डेटा हंगरी मांस्टर्स हमारे असपास खड़े हुए हैं, जो सारे डेटा को चाहते हैं, उनके बीच में ये निजता की लड़ाई काफी और लिबल्टी की लड़ाई हो गई है, ये किसम की आजादी की लड़ाई है, जो पूरी दुनिया में शुरू हो बड़ाई की नहीं हम डिजिटल मॉनोपोली नहीं बनने देंगे भारत में, ये मानना पड़ा नहीं बनना पड़ा, तो इसलिए मुझे लगता है कि दोनों ध्रुबों के बीच में जूलने के बजाए, एक मध्यमार की वास्ता होनी चाहिए, जो बनना शुरू हो गई है, योरोप में बनना शुरू हो गई है, अमेरिका में बनना शुरू हो गई है, लोग सबसे महतुपूर्ण है ना, महतुपूर्ण तो लोग है, नागरिक है, व्यक्ति है महतुपूर्ण, और वो जो व्यक्ति है महतुपूर्ण, उसकी स्वाधिनता होनी चाहिए, कि वो ये पूछते हैं सर्क पी एलाई स्कीम को आए हुए कुछ टाइम हो गया है क्या इससे कुछ फाइदा हुआ गर्रमेंट अफोर्स फुरी फॉरन ब्रेंड का मार्केट एक्सस रोग रही है जो मैनिफेक्ट्रिंग नहीं करना चाहती बन इससे सच में कुछ फाइदा होता है या क कमिल नाडू गवर्मेंट के 200 बिलियन डॉलर का के इलक्ट्रोनिक कंपोनेंट की मैनिफेक्ट्रिंग का गोल है बाइट 20, 25, 26 क्या इंडिया इससे फाइनली एक एक्सपोर्ट जीवन एकॉनमी बन पाएगा क्योंकि हम हमेशा ही उल्टा काम करते हैं बिना एक्सपोर्ट दरपर मैंन का सवाल समझ गया, PLI पर हम अलग से एक चर्चा करेंगे, PLI स्कीम को लगभगी एक साल पूरा हो गया और PLI के दारे में आने वाले उद्योगों की संख्या लगातार बढ़ रही है, हम अर्थात के एक पूरे एपिसोड में PLI स्कीम उसका असर उससे मिलने वा हम इस पर काम करके जरूर लोटेंगे और एक हर्थात के एपिसोड में इस पर चर्चा जरूर करेंगे। नई जो मैं एक साथ पढ़ रहा हूँ, एक किताब तो एक अर्दू के बड़े नकाद, बड़े समालोचक हैं, शमीम हनफी, उनकी किताब है हम सफरों के दर्मिया, जो पिछले दो पिड़ियों के जो बड़े अर्दू शायर हुए हैं, फैज, अकबाल, राशेद, जोश, इनकी शायरी को समझने में इनकी शायरी के, ऐसे आया हैं जिनके बारे में नासामान ररुप से आप उनकी शायरी सुनकर नहीं समझ सकते, जब तक आपको कोई नकाद, कोई इसमालोचक या कोई कृटिक यह ना बताए कि उस शायरी का इंपक्ट क्या था, वो के अपढ़ तो एक तो ये पुस्तक मेरे अध्यान में चल रही है, दूसरी पुस्तक का डेविट कैनमेन की किताब आई है, नौाइज, ये किताब बता, नौाइस, अफलाइन हुमन जज्ज्मेंट, डेविट कैनमेन काफी मशूर राइटर है, इनके पहले किताब आई थी, नज, काफी चर्चा में रही थी, इसे पहले इनके किताब आई थी, तिंक फास्ट एंड स्लो, तो ये जो नौाइस किताब है, ये ये उस शोर, उस भीड, वो सारी गयर जरूरी सूचना हैं, जो आपकी समझ को ही बाधित कर देती है, आप इतना जाते हो कि कुछ भी नहीं जान पाते ह हम कैसे बच सके हैं, जिस पर हमने आज भी चर्चा की थी, कि हम, और वो नौइस जो है, वो मैनुफेक्चर्ड है, वो पॉलिटिकल है, वो आपको ऐसे नौइस में ले जाता है, जहां पे समझ ही नहीं पाते हैं, कि हो कुछ उल्टा रहा है, और आप तारीफ या विरोध क कोई भी राय देनी हो, तो प्लीज कमेंट के माद्यम से जरूर दें, और साथ में कोई सवाल हो, तो वो भी पूछे, हम समय जितनी हमें इजाज़त देगा, आपके अधिक सवालों को अगले सब्दा लेने का प्रयास करेंगे, तब तक के लिए विदा, शुक्रियां शुम देने वाग।